हलो फ्रेंड्स मैं अर्चना राजे जैन स्वागत करती हूँ आपका अपने यूट्यूब चैनल पर आज डिजिटल नीड आफ द आर की सीरीज में मैं आपके लिए लेकर आई हूँ डिजिटल टूल्स के बारे में डिजिटल टूल्स ये वो टूल्स हैं जो आज की डेट में हर स्मार्टफून यूजर अपने फोन पर इस्तेमाल करता है इन का फायदा हम कैसे ले सकते हैं सोोशल मीडिया आज की डेट में बिजनस मीडिया बन चुका है हर कोई पैसा spend कर रहा है social media apps को use करके कि वो वहाँ से अपने business को कैसे बढ़ा सके social media के कुछ ऐसे ही channels को हमें सीखना है जिससे हम इस business को बढ़ा सके ये बहुत आसान भी है बहुत जब को results देता है बहुत knowledge से भरा हुआ है और work from home में ये compulsory भी है आपको यहां करना क्या है आपको अपने social media से लोगों से connect होकर कुछ post डालनी है जहां से आप lead generate करेंगे और social media से लोगों को लेकर आएंगे अपने business में recruit करेंगे उनको train करेंगे उनको एक leaders के रूप में develop करेंगे connect करेंगे आप उनके साथ WhatsApp और webinars के थूँ और अपने लिए target सेट करेंगे कि आप अपने लिए goal title level इस company में ज़रूर लें सबसे पहले हम इसके बारे में बात करते हैं tools में तो Facebook का ध्यान सबसे पहले आता है क्योंकि यहां पर 242 million active monthly users हैं हर segment को target करता है हर तरह के लोग जो है यहां पर आप अपने business को lifestyle को personal brand को highlight कर सकते हो 1 million monthly active users हैं और यह आज की date में fastest growing social network platform बन चुका है यह आपको showcase करने में बहुत helpful है YouTube जो है वो हमारा सब का फेवरेट है हर smartphone user का फेवरेट है 200 million active users है इंडिया में यह एक ऐसा business है जहां पर आप बहुत अच्छे से grow कर सकते हैं LinkedIn में 62 million लोग हैं जहां पर बहुत सारे professionals हैं जो अब बिस लेर करते हैं अब इन post को डालने के लिए हमें कुछ tools को सीखना है सबसे पहले है Canva Canva एक photographic tool है जहां पर आपको 60,000 से भी ज़ादा images हगारा मिलती है Then iMovie आजाता है जहां पर आप अपने जो आपके iPhone में inbuilt app है जहां पर आप movies बना सकते हैं InShot भी एक बहुत बढ़िया बहुत जबरदस्त वीडियो अप है जिसमें आप अपने वीडियो को crop भी कर सकते हैं cut भी कर सकते हैं grow भी कर सकते हैं आपको English नहीं आती कोई problem नहीं Grammarly एक ऐसा app है जहां से आप अपने content को messages को बहुत अच्छे से show कर सकते हैं website strengthen करता है आपके personal brand को यह showcase करता है आपके business को इसका भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं then whatsapp जो है इसका इस्तेमाल करते हैं कोई आज की date में इस्तेमाल करता है messages को देने में voice messages photographic messages सब कुछ देने में zoom में आप अपने लिए video conferencing कर सकते हैं दो या दो से ज़ादा लोगों के साथ immediately आप virtual meeting कर सकते हैं जब आप facebook ads run करते हैं तो उन ads को run करके आप जो पैसा खर्च करते हैं उनको manage करने के लिए आपको facebook ads manager आपको use करना आना चाहिए मैं भी social media network का इस्तेमाल करती हूँ ये मेरे कुछ accounts हैं जो जिनके साथ आप मेरे साथ connect हो सकते हैं latest information के दिखते हैं और latest information आपको यहां मिलेगी धन्यवाद करना चाहते हूँ आपको इस series में हिस्सा लेने के लिए और description box को जरूर पढ़िए Thank you so much